कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूँ अच्छे होंगे आज फिर से आप सभी के लिए एक लेटेस्ट वीडियो लेकर आया हूँ जी हाँ दोस्तों आज के इस वीडियो पे आप सभी को मैं एक ऐसा प्रोड़ाइक्ट दिखाने वाला हूँ जिसका आप सभी को बेस अबरी से इनतेजार होगा या फिर अगर आप भी एक यूटूबर है तो ये प्रोड़ेक्ट आपके लिए बहुती ज़ादा है या फिर आप अपने होम एस्टीडियो बनाना चारे हो या फिर आप भोकल रिकोडिंग करते हैं या फिर आप एक छोटा मोटा सिंगर है सिंगिंग का क सो फ्रेंस मैंने बेरिंगर का एक ओडियो इंटरफेस मंगाया है ओनलाइन एमेजॉन के थुरू मैं आज की इस वीडियो पे सिर्फ आपको अन्बॉक्सिंग करके दिखाऊंगा और बहुती जल्द मेरा नेक्स्ट वीडियो आएगा जिस पे मैं आपको कौन सा कंडेसर माइ और यह बेरिंगर जो ओडियो इंटरफेस है इसको यूच करके मैं आपको ओडियो क्वालिटी भी बहुत की जल्द नेक्स्ट वीडियो में चेक कराूंगा आज सिर्फ जो ओडियो इंटरफेस है उसका हम अन्बॉक्सिंग करने वाले है तो आई होप आप सभी को मेरे टे दे रहा होगा मैंने कुछ दिर पहले इसको open करके देखा था फ्रेंस मैंने ये amazon के थुरू मंगाया था online इसका अगर price का बात करूँ ना तो भी ये price कुछ जादा नहीं है price जो आपको ये amazon पे available मिल जाएगा almost 4500, 4500 से लेकर 400 रुपे में ये वाला product ये model आपको मिल जाएगा amazon पे and मैंने link amazon का video के नीचे description पे डाल दिया है तो आप उस link पे click करके amazon पे जाके check कर सकते है इसका latest price क्या चलड़ा बट अभी जो है 4600 रुपे के something इसका price चलड़ा और ये जो भी या audio interface है ना ये एकदम cheap and based है मतलब budget के हिसाब से बहुत ही जादा एक अच्छा audio interface है तो चलिए हम इसको फटा-फट से unboxing करते है ये कुछ amazon के थूरू पैकेट इस तरीका से packing होके आया था कुछ दिर पहले ही हमने इसको open किया तो इसको एक बार हम रखते है site पे जैंड box के अंदर पे इसका हमें कुछ main content इसके अंदर मिलेगा तो सबसे पहले भीया box के चार और आपको दिखा देता हो कि box पे कुछ ऐसा है नहीं box पे ऐसा तो कुछ फिलाल है नहीं अगर इसका product का आप अगर description पढ़ना चाहते हैं तो obviously आपको वीडियो पे दिखाए दे रहा है आप लोग खुद इसको read करके देख सकते हैं पर सकते हैं इसके बाद अगर भी है इसको मैं open करू ना तो कुछ इस तरीका से यह वाला जो box अपन होता है कुछ इस तरीका से यह box open होगा और इसके अंदर पर पता ही है हर एक product पर कुछ ना पूच कुछ एक है मतलब manual guard होता है तो मिलता है यह product का manual guard है अगर आपको product के अच्छे खास features के बारे में जान करें चाहिए तो इस manual guard को आप पर सकते है फिलाल मैं इसको एक बार रखता हूँ मेरे side पे then इसके बाद इसके अंदर पर और हमें क्या मिलता है वो चीज़ देख लेते है तो इसके अंदर पर एक छोटा सा box के अंदर विया box हो चुका है खाली जो man content है य मतलब CPU के साथ यह connect होगा कैसी होगा यह भी मैं आपको open करके दिखाऊंगा दैन इसके बाद जो इसका audio interface है वो आपको इसके साथ में मिल जाता है audio interface काफी अच्छा और छोटा सा compact है यह size की अगर बात करें तो भीजा देखने में काफी छोटा सा एक product है लेकिन बहुत ही ज सिल्वर कलर का है अब यहां पर आपको मिल जाता है थिरी volume controller जिसमें एक तो भी है यह है output I hope आप लोगों को लिखाए है यहां पर दिखाए देरा output है अगर आप headphone या कुछ भी इस्तेमाल कर रहे हो तो कितना आपको output चाहिए audio का यहां से आप control कर सकते है यहां पर इंस्टा two mics से मतलब जो volume control से audio को control कर सकते है यह हमारा main mic line होता है जो कि हमें condition mic यूज करना है इस पर यह वाले plug पे हम यूज करेंगे तो यहां पर हम इस audio interface में मतलब दो mic यूज कर सकते है और दोनो mic का volume audio को कितना चाहिए control करने के लिए यह तीन दो button है sorry controller और यह विया एक output है कितना audio आपको output यानि बाहर की आवाज चाहिए back side पे अगर बात करो तो भी यह देख सकते है output है यहां पे आप कोई भी अच्छा गासा एक picker या तो फिर कुछ output के लिए use कर सकते है headphone के अलवा then यहां पे यह हमारा USB data cable है यानि यह power cable है जिसके थुरू यह वाले जो cable हमें मिला है इसको हम अपने computer के साथ में connect करेंगे यह में एक बार open करके दिखाता हूँ यह वाला cable आपको कुछ इस तरीका से मिलता है यह तो भी यह USB cable है दूसरा यह port का नाम मुझे भी पता नहीं है बट आप लोग खुदी देख लिजे यह वाले जो port है हमारा एकदम यह audio interface पे इंपोर्टेंट है यह आपको दिखाय दे रहा होगा 48 भोल्ड यहां पे on और off करने का ना 48 भोल्ड का एक बटन है जब भी आप इस audio interface को यूज करेंगे इसके जो पीछे यह 48 भोल्ड का है ना इसे आप हमेसा on रखेगा 48 भोल्ड अगर हम on करते है तो यहां पी एक 48 भोल् इसको अच्छा का सा मिलेगा तो यहां पे इससे हम ओन या ओफ कर सकते हैं अगर टारंट साइट की बात करूँ ना तो अगर दिखायं न को दिखायो ने यह और पर यह एक बटन चाहते हैं तो यह ऊपान क रखना कर सकते हैं या फिर नहीं और जैसे कि मैंने आप सभी को कहा कि next वीडियो में मैं आप लोगों को यह टेस्ट करके इसका audio quality और काफी सारे इसमें features है सारा features एक एक करके check करके दिखाऊंगा तो next वीडियो का इंतेजार कीजेगा पूरी details के साथ में दूसरा वीडियो बहुत ही जल्द आन बैक साइड पे और भी या बॉक्स के टॉप पे तीन बोलियम कंट्रोल आपको मिल जाते है तो यह जो था बैरिंगर का मतलब इफोरिया UM2 modern number है काफी अच्छा cheap and best audio interface है यह वाला तो फिर से चारा तरप से गोल-गोल घुमा के दिखाऊं या कुछ भी काफी compact है साइज में भी देख सकते हैं कहीं पर भी रख सकते हैं जादा कोई बड़ा या फिर कुछ नहीं है काफी compact मतलब का बहुत ही जादा बैटरिंग कंपेट है तो भी यह यह था इसके बाद जो है यह केवल आपको मिल जाते है और मुस्ट यह केवल जा तक मेरे को आईडिया यह आपको देर से दो मीटर का लंबाई का कैवल है कहीं पर भी आप इस ओडियो इंटरफेस को रख के टैवल पर अपने CPU या फिर लैपटोप के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं और भी यह इसके साथ में इस box content में आपको कुछ नहीं मिलता है दो चार थैली है और एक दो यह है इसको भी ओडियो इंटरफेस जो मैंने आपको दिखाया अन्बॉक्सिंगर के यह आपको वेरिंगर का ओडियो इंटरफेस था जो की UM2 मॉडल था इसका प्राइस भी आपको बता चुका हूँ और अगर कहीं आप ओफलाइन दुनिया में अगर आपके पास experience है या फिर knowledge है या फिर आपको पता है कहीं से आप purchase कर सकते है तो हो सकता है जहां तक मेरा idea है आपको 2-4-500 रूपे ओफलाइन दुनिया से ओफलाइन दुनिया में सच्ता मिल सकता है तो बहुत ही एक अच्छ जल्द इस audio interface को मैं test करके live दिखाऊंगा यह audio interface मेरा purchase किया हुआ something one week जैसा हो गया है और इसको मैंने पास से 6 दिन पहले इस्तेमाल किया अच्छा खासा लगा देन उसके बाद मैं एक अच्छा unboxing और review का आप सभी के लिए video लेकर आया हूं तो आयो वीडियो में आप लोगो देखने के लिए आप अपना brother tag youtube channel को subscribe करना मद बूलेगा वीडियो अच्छा लगा तो like का बटन जरूर दवाईएगा और अब भी अगर आपके मन पे technical related कोई भी सवाल है तो comment box जिंदावाद है comment box में आप comment करके मुझे पूछ सकते हैं मैं हर किसी का comment का reply जरूर करता हूं फिलाल चलते हैं बाबाई take care बहुत ही जल फिर में लूँगा एक latest और new update के साथ में बाबाई